मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल Vaibhava1। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 14 जुलाई के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत दो हज़ार छिहत्तर मास चल रहा है आषाढ़ का, तिथि शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है, रविवार का दिन है, नक्षत्र है ज्येष्ठा, योग है ब्रह्मा और करण है कौलव। और अगर व्रत पर्व और त्यौहार की बात करते हैं तो प्रदोष व्रत की तिथि आज मनाई जा रही है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों को अपने संतान की किसी गतिविधि, किसी क्रियाकलाप से आज कुछ कष्ट मिल सकता है। तनाव की स्थिति का सामना आज आपको करना पड़ सकता है। आर्थिक स्थिति शुभ रहने वाली है, प्रसन्नतादायी रहने वाली है, परिजन संतुष्ट रहेंगे। कारोबार में विस्तार और व्यापार में लाभ की स्थिति आपके लिए दिखाई देती है। ओम स्वयं सिद्धाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। किसी की निंदा करने से आप बचें। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए बेरोजगार लोगों को रोजगार प्राप्त होगा। रिसर्च से जुड़े हुए कार्यों में, अनुसंधान कार्यों में सफलता मिलेगी। किसी यात्रा यात्रा द्वारा नए अनुबंध होंगे और ऑर्डर की प्राप्ति हो, ऐसी स्थिति आपके लिए बनती है। ओम स्थूल तुंडाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और काले रंग के वस्त्रों के प्रयोग से आप बचें। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए आपका सामाजिक प्रभाव एवं मान सम्मान यश बढ़े, ऐसी स्थिति आपके लिए दिखती है। आय और व्यय का तालमेल बिगड़ेगा। सब कुछ होते हुए भी गुप्त चिंताएं आप पर हावी रहेंगी। ओम स्थूल कंठाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। संपत्ति या उसके अलावा अन्यत्र कहीं निवेश की योजना हो तो उससे बचना चाहिए। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको अपने लक्ष्यों का विस्तार आप कर सकते हैं। कोई अधूरा कार्य आज पूर्ण हो सकता है। भौतिक सुखों की प्राप्ति होगी। नए संपर्क भविष्य में लाभ देंगे। ओम स्तुति हर्षिताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। व्यापार में साझेदारी आप बिल्कुल भी न करें। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए दिन भर आर्थिक एवं कारोबारी स्थिर स्थिति जो है अस्थिर और उतार चढ़ाव से परिपूर्ण रहेगी। संतान की चिंता रहेगी और प्रेम संबंध परेशानी का कारण बन सकते हैं। ओम स्कंदाग्रजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और आज की तिथि में यात्रा न करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए किसी बड़े बुजुर्ग के स्वास्थ्य की चिंता आपको परेशान कर सकती है। उतार चढ़ाव अधिक रहेगा। दिन के आरंभ में कार्य में आर्थिक समस्याएं, वाद विवाद की स्थिति आए, बनते काम बिगड़े, ऐसी स्थिति आपके लिए बन रही है तो बहुत ही सावधानी से आज आपको अपना काम करना होगा। ओम सौम्याय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। शेयर बाजार में आप निवेश बिल्कुल न करें। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए शत्रु अधिकांश समय प्रतिकूल रहेंगे। अतः प्रत्येक कार्य जो आप करना चाहते हैं उसमें पहले से कहीं ज़्यादा मेहनत होगी और कुछ ना कुछ विघ्न आए, बाधा आए और बहुत ज़्यादा प्रयास के बाद आपको सफलता मिले, ऐसी संभावना आपके लिए बनती है। आपके स्वास्थ्य में परेशानी आज आ सकती है और बनते हुए कार्य कुछ बाधित भी हो सकते हैं। ओम सोम सूर्याग्नि लोचनाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और निवेश से आप बचें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए उतार चढ़ाव की स्थिति रहने वाली है। मानसिक कष्ट रहेगा। यात्राएं आज बहुत अधिक होंगी। किसी एक यात्रा में आपको बड़ा कुछ आर्थिक लाभ भी मिल सकता है। विदेश से पत्राचार के माध्यम से कोई लाभदायक सूचना आज आपको मिलने वाली है। ओम सिद्धिदायकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। धन का व्यय करने से आप बचें। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए कारोबार की स्थिति अस्थिर और आर्थिक तंगी वाली रहने वाली है। यात्रा लाभ प्राप्ति की संभावनाएं लेकर के आएगी। छोटी यात्राओं से इस समय में विशेष शुभता के योग आपके लिए बन रहे हैं। आपका कोई भी निर्णय आपकी हानि नहीं करेगा, ये विश्वास आपको मन में रखना चाहिए। ओम सिद्धार्जित पादाम्बुजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। वाणी पर नियंत्रण आप किसी भी स्थिति में न खोएं। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको कुछ मानसिक कष्ट होगा और स्वास्थ्य की परेशानी हो सकती है। कोई रुका हुआ कार्य निरंतर परिश्रम प्रयास के बावजूद जाकर के संपन्न होगा। यात्राएं बहुत ज़्यादा थकाने वाली आज हो सकती हैं। ओम सामघोष प्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और बड़े बुजुर्गों का दिल आप बिल्कुल भी न दुखाएं। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए घरेलू उलझने बढ़ेंगी। अचानक से कोई परेशानी काम में या परिवार में आ सकती है। आर्थिक एवं कारोबारी स्थिति अनिश्चित रहने वाली है। मानसिक दिमागी उलझन बनी रहेगी। ओम सर्वात्मकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मांसाहार के सेवन और प्रयोग से आप बचें। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज का दिन विशेष कष्टकारी साबित हो सकता है। व्यर्थ की भागदौड़ होगी, स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। अगर यात्रा करें तो यात्रा में कष्ट की संभावना मिलेगी। मानसिक और शारीरिक कष्ट भी संभव दिखाई देता है। तो ऐसी स्थिति में महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करके दिन को आरंभ करेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। घर आए हुए व्यक्ति को खाली हाथ विदा न करें। तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं कि महामृत्युंजय मंत्र बहुत ही चमत्कारी, बहुत ही लाभकारी, बहुत ही शुभ फलदायी है, लेकिन इसका जाप करते समय आपको कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। बहुत सारे लोग हम में से ऐसे हैं जो बिना जानकारी के इन मंत्रों का जाप करते हैं और अपना लाभ करने की जगह, अपना भला करने की जगह अपना नुकसान कर बैठते हैं। तो किन बातों का विशेष ध्यान रखें, आइए समझते हैं।
शास्त्रों में और पुराणों में असाध्य रोगों से मुक्ति और अकाल मृत्यु से बचने के लिए महामृत्युंजय मंत्र के जाप का विशेष उल्लेख प्राप्त होता है। महामृत्युंजय भगवान शिव को प्रसन्न करने का मंत्र है। इसके प्रभाव से इंसान मौत के मुंह में जाते जाते बच जाता है। मरणासन्न रोगी भी महाकाल शिव की अद्भुत कृपा से जीवन को प्राप्त करता है। बीमारी, दुर्घटना, अनिष्ट ग्रहों के प्रभाव को दूर करने के लिए, अकाल मृत्यु को टालने के लिए, यानी मौत से मुक्ति पाने के लिए, मौत को टालने के लिए, आयु बढ़ाने के लिए सवा लाख से लेकर के पाँच लाख या ग्यारह लाख महामृत्युंजय मंत्र जप करने तक का विधान होता है। महामृत्युंजय मंत्र का जप करना परम फलदायी है, लेकिन इस मंत्र के जाप में कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए जिससे कि इसका संपूर्ण लाभ मिले और आपको कोई हानि ना हो। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं इस मंत्र का जाप तो ऐसे में किसी योग्य आचार्य को या योग्य आचार्यों के संगठन को, समूह को, ग्रुप को, टीम को आप बुला करके उनसे अपने लिए संकल्प लेकर के महामृत्युंजय मंत्र जाप करवा सकते हैं। महामृत्युंजय मंत्र को जाप करते समय किन बातों का ध्यान रखना आवश्यक है, आइए समझते हैं। महारुद्र सदाशिव को प्रसन्न करने और अपनी सर्वकामना सिद्धि के लिए पार्थिव शिव का पूजन का विधान हमारे शास्त्रों में बताया गया, जिसमें मिट्टी के शिवलिंग को बना करके शिवार्चन करना पुत्र प्राप्ति के लिए और काले चावल के शिवलिंग को बना करके शिवार्चन करना, अखंड दीपदान करने की तपस्या शास्त्रों में बताई गई है। शत्रुनाश और व्याधि हेतु नमक के शिवलिंग को बना करके नमक से जो ढेले वाला नमक होता है उसका शिवलिंग बना करके उसकी प्रतिष्ठा करके शिवार्चन करने का नियम शास्त्रों में बताया गया। रोग नाश हेतु गोबर के शिवार्चन का, गोबर के शिवलिंग को बना करके उसके अर्चन का विधान हमारे शास्त्रों में बताया गया। दस विधि लक्ष्मी प्राप्ति हेतु मक्खन के शिवलिंग का शिवार्चन करना शास्त्रों में बताया गया है। इस तरीके से और भी अलग अलग प्रकार के शिवलिंग हमारे शास्त्रों में बताए गए हैं, जिनकी प्राण प्रतिष्ठा करके विधि विधान द्वारा अगर शास्त्रोक्त विधि से उनका पूजन किया जाए और उसके बाद उस पर जाप किया जाए तो निश्चित ही जातक को, साधक को लाभ अवश्य प्राप्त होता है। भगवान शिव का जो महामृत्युंजय मंत्र है, अभी मैं विदेश यात्रा पर था तो मुझसे भी लोगों ने पूछा कि एक तो महामृत्युंजय मंत्र है जो एकदम सीधा सीधा सामान्य सा है, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्यु मृत्युर्मुक्षीय मामृतात्। दूसरा हम लोग कई जगह देखते हैं बहुत सारे अलग अलग महामृत्युंजय मंत्र के तरीके बताए हुए हैं, उसमें ओम ओम जूम सो, ओम ओम होम जूम सो माम पालय पालय, इस तरीके से मंत्र हैं। तो ये सारे क्या हैं? तो मैंने उनको समझाया कि ये भगवान शिव के महामृत्युंजय जो स्वरूप है भगवान शिव का, ये उसके अलग अलग बीज मंत्र हैं। तो अलग अलग बीज मंत्रों का प्रयोग भी आप अलग अलग तरीके से करते हैं और उनका प्रभाव भी अलग होता है। किसी विशेष काम के लिए अलग बीज मंत्र इस्तेमाल होते हैं और कई बार जब सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब होती है किसी रोगी की, किसी व्यक्ति की, तो इन्हीं महामृत्युंजय मंत्र में ही हम लोग बीज मंत्र संपुटित करा करके आगे और पीछे फिर उसका जाप कराते हैं। तो ध्यान ये रखना चाहिए कि महामृत्युंजय का जो भी स्वरूप आप जाप कर रहे हो, महामृत्युंजय मंत्र का जो भी स्वरूप आप मंत्र का जाप कर रहे हो, उसके उच्चारण को ठीक तरीके से करें, यानी शुद्धता के साथ करें। एक शब्द की गलती भी आपके ऊपर भारी पड़ सकती है। इस मंत्र का जाप एक निश्चित संख्या निर्धारित करके करना चाहिए। अगले दिन इनकी संख्या बढ़ाए बगैर आप चाहें तो जाप कर सकते हैं, लेकिन आपको संख्या कम नहीं करनी होगी। तो प्रयास ये करते हैं कि अगर आपने सवा लाख का संकल्प लिया है, पहले दिन आपने ग्यारह हजार किया तो अगले दिन भी आप ग्यारह हजार जाप ही करें, कम ना करें। मंत्र का जाप करते समय उच्चारण होठों से बाहर नहीं आना चाहिए, जिसे मानसिक जाप कहते हैं। बोल करके जाप नहीं होना चाहिए, वो अंदर ही अंदर मन में होना चाहिए, तो उसे मानसिक जाप कहा गया है। यदि इसका अभ्यास ना हो तो धीमे स्वर में जाप करके आप इसका अभ्यास कर सकते हैं। मंत्र का जाप करते समय उच्चारण होठों से बाहर ना आए, इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। इस मंत्र को करते समय धूप दीप जलते रहना चाहिए, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। इस मंत्र का जाप केवल रुद्राक्ष की माला से ही करें। रुद्राक्ष की माला को गौमुखी में रख करके पूरा मंत्र हो जाने के बाद गौमुखी से आपको बाहर निकालना चाहिए। महामृत्युंजय मंत्र का जाप उसी जगह पर करें जहां भगवान शिव की मूर्ति प्रतिमा हो या महामृत्युंजय यंत्र जहां पर रखा हो। अगर मूर्ति नहीं है तो महामृत्युंजय यंत्र होना चाहिए, मूर्ति नहीं है तो शिवलिंग होना चाहिए। मतलब कहीं ना कहीं आसपास महादेव की उपस्थिति इस जाप में निश्चित है। महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते समय शिवलिंग में दूध मिले जल से अभिषेक करते रहें। कभी भी धरती पे, धरती में इस मंत्र का या कोई भी पूजा बैठ करके आपको डायरेक्ट नहीं करना चाहिए। आसन या कुश का आसन बिछा करके, कपड़े का आसन, ऊनी आसन, वस्त्र का आसन या कुश की चटाई आप बिछा करके जाप करें। डायरेक्ट जमीन पर बैठ करके महामृत्युंजय मंत्र का जाप नहीं किया जाना चाहिए। महामृत्युंजय मंत्र का जप हमेशा पूर्व दिशा की ओर मुख करके ही करें। इस मंत्र का जाप एक निर्धारित जगह में ही करें। रोज अपनी जगह आप न बदलें। मंत्र करते समय पूरा ध्यान आप एकाग्रता पूरी बनाए रखें, अपने मन को भटकने न दें। जितने भी दिन का ये जाप हो उस समय मांसाहार का प्रयोग आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपका आचार विचार व्यवहार सब कुछ पूर्णतः सात्विक होना चाहिए।
महामृत्युंजय जाप के दिनों में किसी की बुराई या फिर झूठ नहीं बोलना चाहिए। इस मंत्र का जाप करते समय आलस्य या उबासी अपने पास आप बिल्कुल ना आने दें और किसी भी तरीके का नशा, परस्त्रीगमन, जैसे मैंने कहा कि आचार और विचार की शुद्धता वो बहुत ज़रूरी है। मांस का सेवन, मदिरा इत्यादि का सेवन, ये सब अगर आप करके इस तरीके के शक्तिशाली और दिव्य मंत्रों का प्रयोग करते हैं तो आप अपना अनिष्ट करने की व्यवस्था कर रहे हैं। आपके ऊपर महादेव क्रुद्ध हो जाएंगे, रुष्ट हो जाएंगे, तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये आवश्यक जानकारियां जो आपको मेरे YouTube चैनल से प्राप्त होती हैं ये निश्चित ही आप लोगों को पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह करता हूं कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, महादेव आपका कल्याण करें। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1। जय महाकाल, हर हर महादेव। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।